मुझसे पिछले कई दिनों से ना मेरे कुछ दोस्त, यार, मित्र, सब्सक्राइबर्स ये पूछ रहे हैं A M T C V T इनमें सब में क्या अंतर होता है वो बता दो, टायर्स के क्या nomenclature होते हैं, उसको कैसे आइडेंटिफाई करना है, किस चीज़ का क्या मतलब होता है ये बता दो। तो आज ऐसा ही करते हैं, आज है ना टायर्स के बारे में मैं आपको बताता हूँ कि टायर्स में जो वो nomenclature होता है, जो वो लिखा होता है 175 by 65 R 15 14 13 18 whatever, उसका क्या मतलब होता है पहले मैं आज आपको वो बताता हूँ। उसके बाद उसमें और बाकी जो चीज़ें हैं उसके बारे में भी बताऊंगा। मतलब आज ये 7-8 मिनट की जो ये वीडियो होने वाली है इसमें आपको ये पता चल जाएगा कि आपको टायर्स को कैसे आइडेंटिफाई करना है, टायर्स को चौड़ा लगवाने से क्या दिक्कत होगी, टायर्स पतले करवाने से क्या दिक्कत होगी, उसकी विड्थ जो है, हाइट जो है वो कम करवाने से क्या दिक्कत होगी। नमस्कार देवियों और सज्जनों, मैं हूं अजय मिश्रा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल auto Infotech. तो आज की इस वीडियो को यहीं से शुरू करते हैं और जानते हैं कि क्या होता है टायर्स का nomenclature. Let's go. So tyres की बात हो रही है तो सबसे पहले जो हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि टायर्स में ये क्या लिखा हुआ होता है 175 बाई 65 आर 15 80 40। तो सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि कई बार 175 के पहले P, S T, L T ऐसी चीज़ें भी लिखी रहती हैं। पी का मतलब होता है पैसेंजर, तो मतलब वो पैसेंजर कार्स के टायर हैं। एस टी एल टी का मतलब है कि वो स्पेशल ट्रेलर्स या लाइट ट्रेलर्स के टायर्स हैं या फिर एस यू वीज़ के टायर्स हैं जिनकी ये जो साइड वॉल है, इसे साइड वॉल बोलते हैं, ये जो होती है ये कम फ्लेक्सिबल होती है, जिसकी वजह से आपको टफ टेरेंस में गाड़ी चलाने में आसानी होती है, बट आपका कंफर्ट भी जो होता है वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। अब बात करते हैं 175 का क्या मतलब होता है। इसका सीधा सा मतलब है कि ये 17.5 सेंटीमीटर चौड़े टायर्स हैं। बाई 65 का क्या मतलब है जी, सीधी सी बात है, इस विड्थ का ये जो पोर्शन है साइड वॉल, ये 65% है, सीधी सी बात, मतलब एक सौ तेरह चौदह मिलीमीटर्स इसकी साइड वॉल की हाइट है। उसके बाद आते हैं, लिखा है आर. आर का मतलब होता है radial plier, radial ply tyres. इसका मतलब क्या है, मतलब इसमें रेडियल प्लाई टायर्स लगे हैं जो कि माइलेज के लिए बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़, इनका कंफर्ट बहुत अच्छा होता है। 15 का क्या मतलब है जी, इस रिम का जो ये डाया है ये 15 इंचेस है, ठीक है। अब आते हैं क्या है 84T। 84 का सीधा सा मतलब है कि ये इस टायर का लोड इंडेक्स है। लोड इंडेक्स चार्ट मैं आपकी स्क्रीन पर लगा दूंगा, आप वहां पर देख लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं 84 का मतलब है लगभग 1100 पाउंड जो है ये टायर झेल सकता है load, which is around 550 kgs per tyre. T का क्या मतलब है जी, टी का मतलब है स्पीड इंडेक्स, मतलब कितनी स्पीड तक इस टायर को अगर हम कंटिन्यूसली चलाते रहें तो भी आपके टायर में हीट डेसिपेशन प्रॉपर होता रहेगा और आपके टायर जो हैं वो ख़राब नहीं होंगे। तो टी लगभग यहाँ पर 115 116 मील प्रति घंटा है, जिसका मतलब है 160 70 80 तक आप इस टायर को, मेरे इस पर्टिकुलर टायर को अगर चलाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। उसके बाद और क्या-क्या चीज़ें होती हैं टायर्स में वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हो तो यहाँ लिखा है ट्रैक्शन ए, तो ट्रैक्शन ए का मतलब है कि वेट सरफेसेस में ये टायर कैसा परफॉर्म करेगा। तो सीधी सी बात है, चार पैरामीटर्स होते हैं इसके, double A, A B C. तो डबल ए जो होता है वो सबसे अच्छा होता है, उसमें जो कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है वो 0.54 होता है, तो वो सबसे अच्छा होता है। उसके बाद ए, अगर सी है तो सबसे ख़राब उसका वेट सरफेसेस में परफॉर्मेंस होगा। सी के नीचे टायर्स को कंसिडर नहीं किया जाता है। ऐसी टेम्परेचर में होता है, मतलब यहाँ पर आप देख रहे हैं टेम्परेचर में लिखा है बी, तो बी का मतलब है तीन पैरामीटर्स होते हैं ए बी सी, मतलब ये पर्टिकुलर टायर जो है ये लगभग 100 से 110 मील प्रति घंटे तक जो हीट डेसिपेशन है उसको प्रॉपरली मैनेज कर लेगा और कोई दिक्कत नहीं आने देगा। इसमें जो तीन पैरामीटर्स हैं, सी के नीचे अगर आपके टायर का टेम्परेचर कोफिशिएंट है तो वो टायर अच्छा नहीं माना जाता और उसको फिर अप्रूवल भी नहीं मिलता है, ठीक है। अब उसके बाद आते हैं, किसी ने आपको ये सब नहीं बताया होगा, मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि ये सब मैंने पढ़ा है अपने कॉलेज डेज में, तो मैं बता देता हूँ। Dot nine L T W Z A two basically मतलब है कि किस मैन्युफैक्चरर ने, कौन से उसके प्लांट ने इसको बनाया है, मतलब वो सारा कुछ है, जैसे बैच नंबर वगैरह होते हैं वो सब है। उसके बाद आप देख रहे होंगे यहाँ पर लिखा है थ्री टू वन नाइन, इसका मतलब है कि ये 2019 के 32वें हफ्ते में बनी है। ये जो टायर है ये 32वें हफ्ते में बना है, मतलब आठ चौक बत्तीस लगभग अगस्त में बना है। तो अगर आप गाड़ी लेने जाएं तो आप ये चीज़ भी ध्यान रख सकते हैं कि अगर टायर जो है आप 2022 में गाड़ी ले रहे हैं, 2020 का डला हुआ है, तो आप मना कर सकते हैं, क्योंकि आपको ये भी पता चल जाएगा कि बहुत ही पुराना टायर आपकी गाड़ी में यूज़ किया है। आप चेंज करने की रिक्वेस्ट भी दे सकते हैं या फिर डिस्काउंट के लिए भी प्रपोज कर सकते हैं अपने डीलर को। मेरे से बहुत से लोग ये कहते हैं कि सर अगर टायर की विड्थ बढ़ा लें या फिर टायर का जो एस्पेक्ट रेशियो है, जो साइड वॉल है, उसकी हाइट अगर कम करा लें तो क्या दिक्कत होगी? दिक्कत ये होगी कि विड्थ बढ़ जाएगी, आपका फ्रिक्शन रोड से बढ़ेगा तो आपकी माइलेज कम हो जाएगी, बट आपकी हैंडलिंग जो है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है, मतलब आपकी जो स्टेबिलिटी है वो अच्छी हो जाएगी। सिमिलरली अगर आपकी ये जो साइड वॉल है, मैं दिखाता हूँ, ये जो साइड वॉल है, अगर आप इसको कम कर लेते हैं आपका कंफर्ट कम हो जाएगा, बट आपकी जो कॉर्नरिंग है वो बढ़िया हो जाएगी। तो ये चीज़ अच्छी है। तो एक चीज़ का अच्छाई है तो एक का ड्रॉबैक भी है। सिमिलरली अगर आप इसके साइज़ को बड़ा करवाना चाहते हैं, जैसे इसमें आर फिफ्टीन पंद्रह इंच के टायर लगे हुए हैं, आप चाहते हैं कि जी सोलह इंच के रिम्स हों इसमें या सत्रह के रिम हों, तो उससे आपका ये जो गैप है बॉडी और टायर्स के बीच का, ये भी कम हो जाएगा, पहली चीज़। उसके बाद आपके सस्पेंशन पे भी इफेक्ट आएगा, प्लस आगे का टायर है तो आपके स्टीयरिंग कॉलम में भी दिक्कत आ सकती है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो मैं आ, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से अगर आपको बताऊं तो कभी भी टायर्स वगैरह को जो है ना चेंज नहीं कराना चाहिए। जो कंपनी आपको कह रही है वही टायर आपको यूज़ करने चाहिए और उसी से आपको अपनी गाड़ी को चलाते रहना चाहिए, क्योंकि बहुत सारी आर एन डी होती है, बहुत सारे जो ट्रायल्स होते हैं गाड़ियों के। मैंने न्यू मॉडल के ट्रायल्स वगैरह जहाँ पे मैं काम करता था वहाँ देखे हैं, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि कभी भी हमें टायर्स को जो है वो ज़्यादा चेंज नहीं कराना चाहिए। जो कंपनी ने आपको दे दिया है उसी को चलाते रहिए। मैं सच बता रहा हूँ, आपके लिए बेस्ट टायर वही है। और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लाते रहूँगा। कुछ कन्फ्यूजन जो आप लोगों के हैं वो क्लियर करते रहूँगा। तो जाते जाते कहूँगा कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो सब्सक्राइब कर लेना। और अंत में फिर से वही एक बात कहूँगा कि जो देश के साथ खड़े हैं उनके साथ खड़े रहिए। जय हिंद, जय भारत। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।